नमस्कार दोस्तो, मेरा धामे उज्वल सिंगल और आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने चीमेल अकाउंट में अपना एक सिगनीचर एड कर सकते हो और अपनी इमेल को और जादा प्रोफेशनल बना सकते हो अगर आप लोग जानना चाहते हो तो वीडियो का इंट तक जरूर देखेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा शेर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ अपने फैमिली मेंबर्स के साथ और अगर आप लोग का दिल करे तो मेरे इस यूटूब channel को subscribe भी जरूर कर लीजएगा, वीडियो के नीचे लाल कलगा subscribe बटन है, उसको दबाके आप मेरे इस youtube channel को subscribe कर सकते हो, बहुत ही असानी से, और जिन लोगों ने ऑल्ड़ी मेरे इस channel को subscribe कर रखा है, उन सभी को मैं अपनी दिल की गहराईयों से बहुत-बहुत शुक्रिया कहते हूं। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को और साधा बिना समय गवाएं। So guys, digital signature को create करने से पहले मैं आपको एक बार दिखा देता हूं कि हमारा digital signature दिखता कैसा है। अभी आप देख सकते हो कि मैंने अपने लैप्टॉप में अपना प्रस्नल जीमिल अकाउंट लॉग इन कर रखा है। और यहाँ पर मैं compose के उपर क्लिक करता हूं। जैसी guys मैंने यहाँ पर compose के उपर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि यह मुझे कुछ ऐसा यहाँ पर शो हो रहा है। Guys, यही होता है हमारा digital signature और इसी को हमें कैसे create करना है वो आप लोग सीखने वाले हो। यही चीज मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलिए, अब मैं आपको बताता हूं। So guys, सबसे पहले आपको अपना वो Gmail account login करना है जिस Gmail account में आप अपना digital signature create करना चाहते हो। जब आप guys उसको login करोगे तो आपको कुछ इसी तरह का interface शो होगा। यहाँ पे guys आपको ऊपर की तरफ एक setting का button शो होता है। आपको guys इस setting के button के ऊपर click करना है। जब आप यहाँ पे guys इसके ऊपर click करोगे ना तो यहाँ पे आपको see all settings यह option शो होगा। आपको इसके उपर क्लिक करना है. So guys, अभी आप देख सकते हो, कि General Settings में मैं आ चुका हूँ, आप भी General Settings में पहुच जाओगे, आपको अब नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, जैसी आप यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हो, तो आपको एक Option शो होता है, और वो Option है guys, Signature का, आप यहाँ पर देख सकते हो. अब guys, यहाँ पर एक Button आपको शो होता है, जिसके उपर लिखा हुआ है Create New. आपको guys, इस Button के उपर क्लिक करना है. जब आप यहाँ पर इसके उपर क्लिक करोगे न, तो यह आपको, आपके Signature का एक नाम डालने के लिए बोलेगा. तो आप अपने Signature का कोई भी नाम रख सकते हो, जो भी आप रखना चाहूँ. फिलाल, एक्जामपल के लिए मैं आपको पता देता हूँ, कि मैं अपना नाम रख रहा हूँ, My Signature. ओके, यहाँ पर आप देख सकते हूँ, मैंने My Signature लिखा, अब यहाँ पर मैं Create के उपर क्लिक कर रहा हूँ, आपको भी Create के उपर क्लिक करने हैं. जैसे ही आप यहाँ पर Create के उपर क्लिक करोगे न, आपको देखिए यह एक Box सा शो हो जाएगा. इस Box में, आप अपना Signature क्रिएट कर सकते हूँ. जैसे Example के तौर पे, मैं आपको दिखाता हूँ, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, Thanks and Regard. ओके, यह मैंने लिखा, अब मैं Enter प्रेस करता हूँ. Enter प्रेस करने के बाद, यहाँ पर गाईस, देखिए, यह Image का एक Option मुझको शोग रहा है, मैं इसके उपर क्लिक करता हूँ. यहाँ पर, मैं Upload के उपर जाता हूँ, और Select a File from Your Device, इसके उपर क्लिक करता हूँ. अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, कि मैं USB Drive F को सेलेक्ट कर रहा हूँ, और यहाँ पर, यह मेरा कुछ YouTube का Material पढ़ा हूँ है, यहाँ पर मैं Channel Logo, यह जो है वो Select कर लेता हूँ, और इसको Guys मैं यहाँ पर Open कर लेता हूँ. तो अभी आप देख सकते हो, कि वो जो मेरी Image है, मेरे Channel का Logo, जो मैं Insert करना चाहता हूँ, वो यहाँ पर Upload हो रहा है, यह जो Image है, यह बहुत बड़ी यहाँ पर आ रही है, है ना, मैं नहीं चाहता कि यह Image इतनी बड़ी शो हो, तो Guys करना क्या है, आपको इस Image के उपर क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद Guys देखे, यहाँ पर आपको बहुत सारे Option शो हो जाएंगे, जैसे Small, Medium, Large, Original Size, Remove, अगर आप Remove करना चाहते हूं, आपने गलती से कोई Image यहाँ पर एंटर कर दी है, तो आप उसको Remove भी कर सकते हूं, फिलाल Guys, यहाँ पर मैं Small के उपर क्लिक कर लेता हूं, यह मुझको सही लग रहा है, अब मैं भार क्लिक करता हूं, अब इसके नीचे मैं जो भी लिखना चाहूं, वो मैं लिख सकता हूं, जैसे Example के तौर पर मैं लिख देता हूं, Indian Tech Education, यह मैंने लिखा, अब मैं अब इन्टर प्रेस करता हूं, यहाँ पर Guys, मैं एक बार और अब इन्टर प्रेस करता हूं, और यहां पर मैं लिखता हूँ YouTube, इसके नीचे मैं एक और बार Enter करता हूँ और यहां पर मैं लिखता हूँ Instagram, फिर मैं Enterprise करता हूँ और लिखता हूँ Website, फिर से मैं एक Enterprise करता हूँ और लिखता हूँ Facebook पेज ओके ये सब मैंने यहाँ पर लिखा गाईस अब इन सब क्या आगे गाईस मैं लिंक जो है वो डाल देता हूँ अभी गाईस आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने लिंक जो है वो एंटर कर दी है लेकिन गाईस ये जो सारे लिंक्स है वो नॉर्मल टेक्स्ट में यहाँ पर एंटर हुए है मैं चाहता हूँ कि ये प्रॉपर लिंक में यहाँ पर एंटर हो तो मुझे करना क्या है देखे मुझे इसको सेलेट करना है ठीक है जितना मेरा link है मुझे सिर्फ अपने उस link को select करना है और यहाँ पर देखे आपको link का ये button शोगा option शोगा आपको guys इसके उपर click करना है लीजे आपको काम हो गया उसी तरीके से guys आपको बाकी के सारे जितनी भी links है ना उनके साथ यही करना है select करना है और link के उपर click क okay तो चलिए मैं बाकी की बचे हुए सारे links ऐसी ही कर लेता हूँ so अभी guys आप देख सकते हो कि मैंने सारे links जो है वो ठीक कर लिए अब यहाँ पर guys मैं ऊपर की तरफ scroll करता हूँ अब यहाँ पर यह जो मैंने thanks and regard लिखा था मैं इसको select करता हूँ और यहाँ पर bold के इस option के तो अब आप देखोगे कि यह जो thanks and regard मेरा लिखा था यह जो है bold हो जाएगा okay उसी तरीके से guys यह जो मैंने अपने channel का नाम लिखा था इसको मैं यहाँ पर select करता हूँ और bold के उपर click करता हूँ तो आप देखोगे कि यह भी bold में हो जाएगा और इसके बराबर में यह जो size का option है मैं इसके उपर click करता हूँ और इसको थोड़ा सा large कर देता हूँ okay अब guys आप देखोगे कि यहाँ पर मैंने बहुत सारे links डाले है YouTube, Instagram, website, Facebook page, email तो मैं यह जो YouTube इनके नाम है ना इसको select करता हूँ और bold के उपर click करता हूँ उसी तरीके से Instagram है Instagram को मैं इहाँ पर guys select करता हूँ और bold के option के उपर click करता हूँ okay उसी तरीके से guys website है तो website को मैं हापे select करता हूँ और bold के उपर click करता हूँ यह सारी process guys मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ जिससे कि आप हर एक चीज को बहुत अच्छे से समझ सको और अपने आप खुद अपना एक signature Gmail के अंदर create कर सक पहुत ही असानी के साथ आपको कोई दिकत ना आए तो अभी आप देख सकते हो कि यह सारे मैंने bold कर दिये हैं और अब मेरा जो signature है वो कुछ इस तरीके का मुझको show हो रहा है आप चाहें तो यह जो आपने thanks and regard लिखा था आप इसको select करके इसका भी size guys यहां से increase कर सकते हो य ठीक है लेकिन मैं आपसे यही कहूंगा कि आप इसको large ना ही करें तो जादा सही है क्योंकि यह normal ही better लगता है अच्छा लगता है चलिए अब यह हमारा signature है वो हमने create कर लिया अगर आप कोई और information डालना चाहते हैं तो आप अपनी कोई और information डाल सकते हो जैसे contact us आप यहां डालना चाहते हो तो आप अपना address डाल सकते हो whatever okay अब guys आपको देखें नीचे की तरफ scroll करना है यहां पर guys अब आप नीचे की तरफ scroll करते हो तो आपको देखें signature defaults यह एक setting शो होती है और इसमें guys यहां पर आपको for new email use यह option शो होता है guys यहां पर अभी फिलाल no signature selected है आपक today guys my signature select कर लेना है okay यहां पर guys my signature मुझब को इसलिए show होच रहा है क्योंकि मैंने अपने signature का नाम my signature रखा है अगर आपने signature का नाम कुछ और रखा होगा तो वो आपको यहां पर show होगा अच्छ इसका मतलब क्या है guys यहां पर हमने my signature use किया है तो इससे होगा क्या, वो मैं आपको बता देता हूँ, कि आप जब भी कोई नई mail compose करोगे, तो उस mail के end में आपका जो signature होगा, वो guys, automatically यह आ जाएगा, उसी तरीके से, अगर आप किसी को reply कर रहे हो, या फिर कोई mail आप किसी को forward कर रहे हो, तो आप चाहते हो, कि उस mail में भी अपने आप, आपका जो signature हो आ जाए, तो आप यहाँ पर यह जो दूसरा option है, इसके उपर click करना और अपने उस signature को select कर लेना, जैसे कि मैंने अभी अपने my signature को select किया है, अभी काम खतम नहीं होता है, आपको नीचे की तरफ scroll करना है, और जब आप नीचे की तरफ scroll करते हो ना, तो आपको देखिए, save changes, यह option शो होता है, आपको इसके उपर click करना है, यहाँ पर guys जब आप click करोगे, तो आपने जो भी changes करे हैं, वो save हो जाएंगे, और save हो जाने के बाद, आप अपने Gmail account में वापस से बाहर आ जाओगे, अब guys यहाँ पर देखिए, मैं compose के उपर click करता हूँ, तो मेरा signature है, जो मैंने अभी आप लोगों के सामने create किया है, वो मुझको यहाँ पर अपने आप से show हो रहा है, अब अगर मैं किसी को भी mail करूँगा, तो यह जो मेरा signature है, वो 7 में जाएगा, okay, I hope आपको समझ में आया होगा कि कैसे आप अपना signature create कर सकते हूँ, so guys, आज की मेरी इस वीडियो मस इतना ही, मैं आप से मिलूँगा अपनी next वीडियो में, जब तक हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए हमारा YouTube चैनल Indian Tech Education, जय हिंद वन्दे मात्रा!